हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार उत्तर प्रदेश में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। कोहरे और बर्फीली हवाओं ने लोगों की परेशानी और ज़्यादा बढ़ा दी है। शीतलहर के कारण गलन बढ़ गई है और प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में कोहरा छाया हुआ है। राजधानी लखनऊ में सुबह से ही घने कोहरे की सफ़ेद चादर बिछी हुई है और इसी के साथ सहारनपुर, बरेली, मुजफ्फरपुर समेत इकतालीस जिलों में ठंड को लेकर रेड अलर्ट जारी किया है। बाकी हिस्सों में ठंड से राहत नहीं है और यहाँ भी घने कोहरे का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं दोस्तों, कल यूपी में ठंड से राहत मिलने की संभावना नहीं है आज और मौसम विभाग के मुताबिक आज राज्य में मौसम शुष्क रहने की संभावना। इसके साथ ही राज्य में कोहरा, कोल्ड और शीत दिवस की तीरी मार लोगों को यहाँ पे ज़्यादा परेशान कर सकती है। तो किन किन जिलों के अंदर ऐसा होगा, तो किन किन जिलों के अंदर ठंड पड़ेगी, पूरी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी है इसको दबाकर इस कॉल पे जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट में जाना और यहाँ पर अपने जिले और अपने गाँव का नाम जरूर से लिख देना, ताकि आपके गाँव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी, मौसम संबंधी कुछ भी जानकारी हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुंचा पाऊँ। तो अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। तो उत्तर प्रदेश में आज सुबह से जबरदस्त कोहरा देखने को मिला है। घने कोहरे के चलते आज सुबह से विजिबिलिटी न के बराबर रही है। वहीं कोहरे के साथ लखनऊ, नोएडा समेत पूरे यूपी में जबरदस्त ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले कुछ दिनों तक मौसम कैसा रहेगा। तो दोस्तों IMD की रिपोर्ट क्या कहती है उस पर नजर डाल लेते हैं। एक तरफ जहां पूरे भारत में दोस्तों आज कई जिले कोहरे और ठंड की चपेट में गिर रहे हैं। राज्य में ठंड के चलते प्रदेश के कई शहरों में अधिकतर स्कूलों में छुट्टी रही है। मौसम विभाग ने एक रिपोर्ट में बताया कि आने वाले तीन दिनों तक आज, कल और दोस्तों परसों ज़्यादा ही कुछ कोहरा रहने की और ठंड पड़ने की संभावना जताई जा रही है। साथ ही मौसम विभाग ने बताया कि ठंड का राहत कब मिलेगी, तो मौसम विभाग के माने तो अगले कुछ दिनों में इस तरह के कड़ाके की ठंड से राहत नहीं मिलने वाली है। वहीं न्यूनतम तापमान में भी कोई खासा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। फिलहाल यूपी के कई दिनों तक हर दिन मौसम का तापमान जो है नौ डिग्री सेल्सियस से कम देखने को मिल रहा है। वहीं दोस्तों इकतालीस जिलों में कोल्ड डे का रेड अलर्ट जारी किया गया है। वहीं ऐसे में आने वाले दिनों में ठंड का पूरा यूपी कम का, कम कपाते हुए नजर आ रहा है। वहीं राजधानी लखनऊ में आज सुबह से ही घने कोहरे और ठंड की मार से परेशान है। इसी के साथ कानपुर, बरेली, मुजफ्फरनगर समेत इकतालीस जिलों में कोल्ड डे का रेड अलर्ट जारी किया गया है और प्रदेश के अन्य हिस्सों में ठंड का भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच और आगरा, इटावा, औरैया, जलनपुर, कानपुर, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, फतेहपुर, चित्रकूट, लाल कौशाम्बी, और श्रावस्ती, गोंडा, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, प्रयागराज, मिर्जापुर, सोनभद्र में घने कोहरे और सीवियर कोल्ड डे का भी आज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बलिया, मई, गाजीपुर, यहाँ पे वाराणसी, आजमगढ़, अम्बेडकर नगर, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, अयोध्या, अमेठी, रायबरेली, बाराबंकी और लखनऊ, उन्नाव, हरदोई, कन्नौज, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, फिरोजाबाद, एटा, बदायूं और हाथरस, अलीगढ़, मथुरा, बुलंदशहर, नोएडा, गाजियाबाद में भी कोहरे और कोल्ड डे को लेकर ऑरेंज अलर्ट आज जारी किया गया है।